हेलो दोस्तों, welcome again to our learning platform Shiksha Yantra. Shiksha Yantra में आपका सभी का स्वागत है। बेटा, आप लोग जो हमारा उद्देश्य है उसको पूरा करने में हमारी मदद कर सकते हैं इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास पहुंचाकर। जैसा कि हमारी इंटेंशन है, मैं आपको पहले वीडियो में बता चुका बता चुका था, अभी भी बता रहा हूँ और आगे भी बताता रहूँगा कि ये वीडियोस ज़्यादा से ज़्यादा ज़रूरतमंद लोगों के पास पहुँचना बहुत ज़रूरी है। हम इस डिजिटल प्लेटफॉर्म के थ्रू आउट चाहते हैं कि फ्री लर्निंग जो है आपको वो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचा सके। अब इसमें आपके हमें मदद की हमेशा ज़रूरत पड़ती रहती है। तो दोस्तों, जैसा कि मैंने आपको पहले पढ़ाया था कि हम लोग यहाँ जो पढ़ेंगे केमिकल रिएक्शन और इक्वेशन पढ़ रहे हैं, रासायनिक अभिक्रियाओं को लेकर पढ़ रहे हैं। अभी तक हमने जो पढ़ा वो ये पढ़ा कि जब कभी भी अवस्था में परिवर्तन आता है, यानी चेंज इन स्टेट आता है, आप देखेंगे ये जो चेंज इन स्टेट है ये एक हमारे पास में मार्क होता है जिससे हम ये आइडिया लगा सकते हैं कि हाँ जी केमिकल रिएक्शन हो रही है। कोई गैस से सॉलिड बने या सॉलिड से गैस बने, जब कभी भी गैस से लिक्विड बने या लिक्विड से गैस बने, या फिर कभी भी सॉलिड टू लिक्विड बने या लिक्विड टू गैस बने, जब स्टेट में चेंज आता है तो केमिकल रिएक्शन हो रही है। आगे हमने पढ़ा दिया था आपको कलर में चेंज आएगा तो केमिकल रिएक्शन हो रही है, या फिर गैस निकल रही है तो केमिकल रिएक्शन हो रही है, या टेम्परेचर चेंज हो रहा है तो केमिकल रिएक्शन हो रही है। अब उसके बाद में हमने ये पढ़ा था प्रेसिपिटेट फॉर्म हो रहे हैं तो भी क्या हो रहा है, केमिकल रिएक्शन हो रही है। अब रिएक्शन तो हो गई, अब यहां पर हम लोग रिएक्शंस को जब लिखते हैं, रिएक्शंस को जब हम लिखते हैं तो लिखते समय हम उसको केमिकल इक्वेशन बोलते हैं। इक्वेशन की एक्चुअल में परिभाषा क्या होती है, इक्वेशन को लिखते समय किन किन चीजों का ध्यान रखना पड़ता है, वो इस मॉड्यूल में मैं आपको पढ़ाने वाला हूं। यहां पर एक चार्ट दिया गया है, वैलेंसी चार्ट। ये नौवीं क्लास के अंदर, नाइन्थ क्लास के अंदर में आपको ncert में अवेलेबल है। ये वैलेंसी चार्ट आपको मदद करेगा एक केमिकल रिएक्शन को बैलेंस करना सीखने में। तो ये वैलेंसी चार्ट के अंदर में आपको ये बताया गया कि इन सभी की वैलेंसी जो है, जहां पर ये माइनस लगा होता है, ये माइनस का मतलब, मैं अगर मोटे शब्द में मोटे तौर पे आपको पढ़ाऊं तो माइनस का मतलब इनके पास एक इलेक्ट्रॉन फालतू आ चुका है। इलेक्ट्रॉन वाला कॉन्सेप्ट जो है वो बाद में हम बैलेंसिंग के टाइम पर डिटेल में पढ़ लेंगे। अभी मैं सिर्फ मतलब बताकर वीडियो को ज्यादा लंबा नहीं करता हूं और आपके मतलब की बनाता हूं। तो माइनस का मतलब ये जो हाइड्रोक्साइड है, OH, Cl के ऊपर माइनस लगा है, Br के ऊपर माइनस लगा है या I के ऊपर माइनस लगा है, इसका मतलब इन्होंने इलेक्ट्रॉन का गेन किया है। आगे अगर आप नीचे और देखोगे Al2O minus है, ये सारे इलेक्ट्रॉन गेनर है, या Ag plus, Na plus, H plus, K plus, ये इलेक्ट्रॉन के डोनर है, इन्होंने डोनेट किया है और सबकी वैलेंसी वन है। लेने वाला भी और देने वाला भी सब क्या होते हैं, वैलेंसी वन वाले कहलाते हैं। सबकी वैलेंसी क्या रहेगी, एक है, याद रखेंगे। वैलेंसी एक लेने वालों की भी होती है और वैलेंसी एक देने वालों की भी होती है। देने वालों की वैलेंसी एक वाले प्लस के होते हैं और लेने वाले क्या होते हैं, माइनस के होते हैं। आगे अगर आप देखेंगे इसी मैनर में आपके पास में वहां स्क्रीन पर सेकंड साइड इस फेज में आपको टू प्लस टू प्लस या टू माइनस दिख रहा है। आप समझ चुके होंगे जिसके पास टू प्लस है, जिन सेक्शंस में टू प्लस आ रहा है, इसका मतलब ये क्या कर चुके हैं, दो इलेक्ट्रॉन दे चुके हैं, डोनेट कर चुके हैं, और टू माइनस वाले ये दो इलेक्ट्रॉन ले चुके हैं। ठीक है, ये आपको मदद करेंगे। स्क्रीन का स्क्रीनशॉट लेने के बाद आप इनको याद भी कर सकते हैं, जो आपको बैलेंस करने में हेल्प करेंगे, मदद करेंगे। इन सब की वैलेंसी क्या कहलाएगी हमारे पास, इन सब की वैलेंसी दो कहलाएगी। उसके बाद कुछ पॉइंट्स भी हैं जो नोट डाउन आपने करने हैं, वो क्या है वो आप देखेंगे कि कुछ एलिमेंट्स मेरे पास ऐसे हैं, कॉपर और iron, both of them have variable valency, इनकी वैलेंसी बदलती रहती है। ठीक है, जैसे कि कॉपर की वन और टू होती है, क्यों होती है वो समझना और वो हम नेक्स्ट फेज पे देखेंगे या अपने मतलब की बातें देखते हैं। ऐसे ही आयरन के पास भी क्या होता है, जो वैलेंसी होती है वो टू और थ्री होती है, बदलती रहती है। आगे देखेंगे एल्यूमिनियम की वैलेंसी क्या है, फिक्स है, और अमोनियम और इनकी कुछ की फिक्स है। मतलब इन इन शॉर्ट आपको ये चीजें समझ में आ रही है कि कुछ चीजों की क्या होती है, वैलेंसी फिक्स होती है, कुछ की वेरिएबल भी होती है। एग्जाम्पल के थ्रू आउट आपको समझ में आ गया। अब ये वैलेंसी चार्ट जो मैंने आपको समझाया है, अगर आप इसको स्क्रीनशॉट लेकर याद करेंगे तो शायद कहीं ना कहीं हमें केमिकल इक्वेशन को लिखने में मदद भी करेगा। आइए दोस्तों आगे बढ़ते हैं और हम केमिकल इक्वेशन, रासायनिक समीकरणों के बारे में जानकारी लेते हैं। केमिकल इक्वेशन के बारे में अगर मैं आपको बताऊं तो मेरे according the simple representation of a chemical reaction, जब कभी भी हम किसी रासायनिक समीकरण को लिखते हैं, the simple representation of a chemical reaction, जब कभी भी हम किसी रासायनिक समीकरण को लिखते हैं और वर्ड्स में लिखते हैं तो हम उसको क्या बोल देते हैं, वर्ड इक्वेशन बोल देते हैं। क्या बोल देते हैं, वर्ड इक्वेशन। आगे देखते हैं, जैसे कि मैग्नीशियम, पहली एक्टिविटी में हमने मैग्नीशियम को जलाया था, तो जलाते समय हम यहाँ ऑक्सीजन लगा देते हैं। जलाने का मतलब ऑक्सीजन से रिएक्शन था, और हमें क्या मिला था, ये मैग्नीशियम ऑक्साइड मिला था। तो ये वर्ड इक्वेशन हो गई, मैग्नीशियम को जलाया, मैग्नीशियम ऑक्साइड को पाया, magnesium plus oxygen is equal to magnesium oxide, ये हो गई वर्ड इक्वेशन। आगे देखेंगे तो ये लेफ्ट हैंड साइड है और वो दूसरा वाला कौन सा हो गया, लेफ्ट हैंड साइड पे जो ये चीजें होती हैं इनको हम रिएक्टेंट बोल देते हैं, यानी इनको हम अभिकारक बोल देते हैं। क्या बोल देते हैं, अभिकारक। ये रिएक्टेंट जो है लेफ्ट हैंड साइड पे, इनको क्या बोला जाता है, अभिकारक बोला जाता है। आगे जो हमारे पास में राइट हैंड साइड में आते हैं उनको हम उत्पाद यानी प्रोडक्ट्स बोल देते हैं। एक रिएक्शन को लिखते समय, वर्ड इक्वेशन को लिखते समय लेफ्ट हैंड साइड वालों को अभिकारक, अभिक्रिया करने वाले बोला जाएगा और राइट हैंड साइड पर जो आता है उसको प्रोडक्ट यानी उत्पाद बोला जाएगा।
अब इसके नेक्स्ट लेवल पे आते हैं आगे, ये एरो आ गया, इस एरो को हम गिव्स अस भी बोल देते हैं या कभी-कभी यील्ड्स टू भी बोल देते हैं, जो हमें देता है। आ गया arrow indicate to yield show the direction. इसका मतलब इन दोनों को मिलाने के बाद में ये हमने प्राप्त किया है। आगे आते हैं, आगे आते हैं बेटा, देखते हैं तो, तो केमिकल इक्वेशन किसको बोला जाता है? Short hand form of chemical change. जब केमिकल चेंज होता है तो केमिकल चेंज जब होता है तो उस प्रोसेस को जब हम लिखते हैं शॉर्ट हैंड यानी इंडिकेशंस में लिखते हैं, हम अप्रोप्रिएट साइन को यूज करते हैं, अप्रोप्रिएट सिंबल्स को यूज करते हैं, अप्रोप्रिएट केमिकल फॉर्मूलाज को यूज करते हैं। जब हम जायज फॉर्मूले, जायज सूत्र, जायज चिन्ह, इन सब चीजों को यूज करके लिखते हैं, किसी भी केमिकल चेंज के बारे में डिटेल्स लिखते हैं, हम उसको केमिकल इक्वेशन बोलते हैं। A chemical equation is a shorthand form of a chemical change. जैसे कि मैग्नीशियम की जगह मैंने इस बार Mg लगा लिया, पहले मैग्नीशियम पूरा लिखा था, फिर प्लस लगाया, फिर मैंने ऑक्सीजन का O2 लगाया और उसके बाद में हम लोगों ने इस एक्टिविटी में MgO लिख दिया। ये अभी बैलेंस नहीं है, आप बैलेंस की तरफ ध्यान भी ना दें। तो ये रिएक्टेंट हो गए और ये प्रोडक्ट हो गया। हमने इसको जब शॉर्ट हैंड रूप में लिखा है, ये क्या कहलाएगा? केमिकल इक्वेशन कहलाएगा। केमिकल इक्वेशन में ये लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड में अपना रिएक्टेंट और प्रोडक्ट आ गया, ठीक है, ये यील्ड्स टू आ गया, arrow indicates to show to yield, ठीक है। अब यहां पर क्या कह रहा है आपसे, स्टेटमेंट को अगर आप थोड़ा सा ध्यान से देखेंगे तो यहां बोला गया if the number of atoms of each element on the both side is same then it is balanced equation, otherwise unbalanced है। मैंने जैसा आपके आपको पहले बता दिया था कि यहां अभी ये अनबैलेंस्ड सिचुएशन में है, क्योंकि इस तरफ के एटम्स का और इस तरफ के एटम्स का जो काउंटिंग है वो क्या है, डिफरेंट डिफरेंट है। तो बैलेंस को अनबैलेंस को बैलेंस कैसे किया जाता है वो नेक्स्ट फेज में हम सीखेंगे। उम्मीद करता हूं कि अभी तक आपको यहां पर इस मॉड्यूल का जो उद्देश्य था वो भी आपको क्लियर हो गया होगा। मॉड्यूल वन में मैंने आपको बताने की कोशिश की थी कि रासायनिक परिवर्तन होता है, वही रासायनिक अभिक्रिया होती है। मैंने मॉड्यूल वन में आपको यह भी बताया था कि रासायनिक परिवर्तन जब होता है तो किन-किन चीजों का ध्यान रखा जाता है या किन-किन चीजों को जानकर हम ये पता लगा सकते हैं कि रासायनिक परिवर्तन हुआ है, केमिकल चेंज हुआ है। मॉड्यूल टू में मैंने आपको बताने की कोशिश की है कि केमिकल इक्वेशन नाम की चीज क्या होती है। जब हम कभी भी केमिकल चेंज को लिखते हैं और लिखते समय हम एब्रीवेटेड फॉर्म्स का यूज करें, चिन्हों का यूज करें, फॉर्मूलों का यूज करें, तो उस लिखने वाले रूप को हम क्या बोलते हैं, रिटन रूप फॉर्म को क्या बोलते हैं, केमिकल इक्वेशन बोल दिया करते हैं। केमिकल इक्वेशन में लेफ्ट हैंड साइड को रिएक्टेंट बोलते हैं यानी अभिकारक बोलते हैं, और राइट हैंड साइड को हम क्या बोलते हैं, प्रोडक्ट बोलते हैं, उत्पाद बोलते हैं। ये सारा हमारा क्या था, ओवरव्यू था।
उम्मीद करता हूं कि आपको रिएक्शन और इक्वेशन के बारे में रिलेशन क्या होता है वो समझ में आया होगा। आगे चल के हम कंटिन्यू करेंगे नेक्स्ट मॉड्यूल में बैलेंस करना। मैं आपको फिर से याद दिलाना चाहता हूं कि बैलेंस करने से पहले आप मॉड्यूल टू को जरूर देख लें और उसके अंदर जो बैलेंस चार्ट है उसको थोड़ा सा जरूर पढ़ लें, जिससे आपको बैलेंस करने में आसानी होगी। तब तक के लिए कीप प्रैक्टिसिंग, कीप लर्निंग।